Hey guys, welcome to successdilip, मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों एक बहुत ही बड़ी भर्ती निकाली गई है आप सभी कैंडिडेट के लिए एयरफोर्स की तरफ से। टोटल 3500 पैंतीस सौ बम्पर भर्ती आउट की गई है, जो कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। दैट इज ग्रेट अपॉर्चुनिटी। ये टेक्निकल ब्रांच में वैकेंसीज निकाली गई है, ध्यान रखना, जहां पर ten plus two and diploma के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। बहुत अच्छी खासी रिक्रूटमेंट है, जो भी कैंडिडेट एलिजिबल हैं ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। टोटली परमानेंट जॉब्स है, टोटली सरकारी नौकरी है, परमानेंट जॉब्स नहीं बोल सकते हैं क्योंकि ये वैकेंसीज अग्निवीर, अग्निवीर के तहत निकाली गई है। पैंतीस सौ भर्ती कम नहीं होती है, बहुत बड़ी वैकेंसीज है, सैलरी भी आपको बहुत अच्छी खासी मिलने वाली है। और डिपार्टमेंट मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस, मत पूछो यार, एयरफोर्स में लोग जाना चाहते हैं, यहाँ पर आपको मौका मिल रहा है वर्क करने का, ज़रूर काम कीजिएगा अपने देश के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, डिटेल नोटिफिकेशन वाइज बात करेंगे कौन-कौन से लोग एलिजिबल हैं, एलिजिबिलिटी कंडीशन क्या होगा, कैसे अप्लाई करना है, सब कुछ डिटेल में बात करेंगे। इससे पहले आगे बढ़ें, जितने भी स्टूडेंट इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर आप अभी तक Edulux चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए, कहीं से हमारा न्यू चैनल है, जल्दी इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि इसी तरह लेटेस्ट एंड गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड एंड प्राइवेट जॉब की इन्फॉर्मेशन मिलती है हमेशा आपको मिलते रहे। एंड जितने भी ten plus two I T I diploma B B tech हैं, आप कमेंट करके अपना ब्रांच और ट्रेड ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, ताकि आने वाले समय में आपको प्राइवेट जॉब की इन्फॉर्मेशन आपकी डिमांड के तहत मिल सके। चलिए आगे बढ़ते हैं। सो गाइस, ये है Official Notification भारतीय वायुसेना, आप देख सकते हैं invite application from unmarried Indian male and female candidate, यानी कि जितने भी आ, जो भी लड़के अनमेरिड है, यानी कि अभी तक आपकी शादीशुदा नहीं, शादी नहीं हुई है, चाहे लड़के हो या फिर लड़कियां, सभी अप्लाई कर सकते हैं। सिलेक्शन होगा यहाँ पर आप देख सकते हैं अंडर अग्निपथ स्कीम के तहत zero one two thousand twenty four की ये बैच होने वाली है। वैकेंसी सत्ताईस जुलाई दो हज़ार तेईस से स्टार्ट होकर सत्रह अगस्त दो हज़ार तेईस तक ये चलने वाली है, जिसकी ऑनलाइन एग्जाम डेट होने वाली है तेरह अक्टूबर दो हज़ार तेईस को ऑनवर्ड, यानी कि टेंटेटिव। ये बहुत अच्छी खासी रिक्रूटमेंट है। टोटल पैंतीस सौ पोस्ट पर यहाँ पर वैकेंसीज निकाली गई है। चलिए वैकेंसीज बात करते हैं एलिजिबिलिटी कंडीशन में। सबसे पहले हम एज की, कि इसमें जो भी कैंडिडेट एलिजिबल होने वाले हैं उसकी एज क्या होगी। सबसे पहले एज देखो, जो भी आपकी एज होगी सत्ताईस जून दो हज़ार तीन एंड सत्ताईस दिसंबर दो हज़ार छः के बीच में आपकी एज जो है, यानी आपकी डेट ऑफ बर्थ है, आप होनी चाहिए। यानी कि लगभग लगभग माने तो लगभग ट्वेंटी वन ईयर की इसमें रिलैक्सेशन मिलती है, twenty one year. Otherwise age relaxation सभी को मिलेगी, एस टी एस सी वालों को फाइव हंड्रेड ओ बी सी वालों को थ्री इयर्स का। ओके, मैरिडियल स्टेट इसमें ध्यान रखना, कोई भी शादीशुदा नहीं होनी चाहिए। एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस आपकी साइंस सब्जेक्ट के अनुसार माने तो टेन प्लस टू सिस्टम में आपका mathematics, physics and English from education board से, किसी भी स्टेट बोर्ड से या फिर सेंट्रल बोर्ड से पास आउट होनी चाहिए, जहां पर फिफ्टी परसेंट मार्क्स जो है अनिवार्य है इंग्लिश या फिर आपकी साइंस सब्जेक्ट में। या अदरवाइज अगर आपने ट्वेल्थ पास नहीं कर रखी है, टेंथ पास की है, तो डिप्लोमा होनी चाहिए, जैसे थ्री ईयर की डिप्लोमा कोर्सेज इंजीनियरिंग में इंजीनियरिंग में mechanical, electrical, electronics, automobile, computer science या फिर इंस्ट्रूमेंट्स टेक्नोलॉजी या अदरवाइज इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। इसी में आपके ITI sorry diploma pass out होना ज़रूरी है, ध्यान रखना। थ्री ईयर का डिप्लोमा मांगा गया है, टू ईयर में बोलता वोकेशनल ट्रेड से तो बिल्कुल आप अप्लाई कर सकते हैं, बट यहाँ पे डिप्लोमा होनी चाहिए mechanical, electrical, electronics, automobile, computer science IT के फील्ड में। फिफ्टी परसेंट मार्क्स यहाँ पर भी अनिवार्य है। अदरवाइज आपने टू ईयर की वोकेशनल कोर्सेज कर रखी है या फिर नॉन वोकेशनल सब्जेक्ट जैसे कि फिजिक्स एंड मैथमेटिक्स में, तो भी आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। फिफ्टी परसेंट मार्क्स आपका होनी चाहिए, उसमें ध्यान रहे। ओके गाइस, तो क्वालिफिकेशन आपको समझ में आ चुका हूँ, अलग अलग स्टेट ड्यूटी के हिसाब से यहाँ पर जो है डिवाइड की गई है। हाइट जो आपका होगी 152 सेंटीमीटर होनी चाहिए मेल में, ध्यान रखना। फीमेल में आपका मात्र एक सौ बावन सेंटीमीटर रखी गई है। तो जितने भी एक सौ बावन सेंटीमीटर प्लस हैं, लगभग लगभग आप सभी कैंडिडेट इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। कुछ उत्तराखंड यानी कि हिल्स एरिया से बिलोंग करते हैं, 147 सेंटीमीटर उसके लिए रखी गई है एंड 150 सेंटीमीटर। तो अपने अपने हिसाब से देख लें, चेस्ट यहाँ पे 5 सेंटीमीटर एक्सपेंशन के साथ होना चाहिए। देखो इसकी ट्रेनिंग मैं बात करूँ तो ट्रेनिंग आपकी इंडियन एयरफोर्स के अंडर में होती है। बहुत अच्छी खासी जॉब है, जैसे भी हो अग्निपथ की मानो, लेकिन जॉब बहुत अच्छी खासी है। इसमें एनुअल लीव बात करें तो थर्टी डेज़ पर ईयर के हिसाब से आपको छुट्टी मिलेगी और स्टिक लीव बात करें तो बेस्ड ऑन मेडिकल एडवाइस के हिसाब से आपको मिलने वाली है। मेडिकल एनसीआरडी फैसिलिटीज़ एयरफोर्स में काफ़ी ज़्यादा मिलती है, ध्यान रखना। इंडियन नेवी के बाद एयरफोर्स में सबसे ज़्यादा फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जाती है। उसके बाद टर्मिनेटेड एंड कई सारी जो चीज़ें हैं पैकेज के हिसाब से बताई गई है। सैलरी डिस्कस करें, फर्स्ट ऑफ ऑल ये चार साल की आपको होती है अग्निपथ, पता है। फर्स्ट ईयर में आपको तीस हज़ार मिलेगी, सेकंड में तैंतीस हज़ार, थर्ड ईयर में छत्तीस हज़ार पाँच सौ, उसके बाद फोर्थ ईयर में आपको यहाँ पर चालीस हज़ार मिलेगी। अदरवाइज सेवेंटी परसेंट का इन हैंड क्या होगा आपको मिलती है कॉन्ट्रीब्यूशंस और काफ़ी सारी सुविधा आपको मिलेगी, जैसे contribution corps fund of GOI की तरफ से बहुत मिलती है यार। यानी कि आपकी जो टोटल कंट्रोलेशन अग्निवीर कॉप्स के मिलेगी पाँच पॉइंट दो लाख रुपए। तो वैकेंसी अच्छी है यार। आफ्टर चार ईयर के बाद आपको दस लाख रुपए आपको सेवानिधि की पैकेज आपको मिलेगी। तो एडवाइस देता हूँ, अगर आप एज के अंडर में आते हैं तो ज़रूर अप्लाई करें, क्योंकि जितनी आपको चार साल में सैलरी मिलनी चाहिए उतनी सैलरी आपको मिलती है। और इस तरह का टफ एग्ज़ाम भी इसमें नहीं लिया जाता है। इसमें असेसमेंट टेस्ट होगा, रनिंग वगैरह सब कुछ बाकी बात होता ही है, कंप्यूटर टेस्ट होने वाला है, मेडिकल टेस्ट होगा, देन आपका यहाँ पर फाइनल सिलेक्शन होगा। एक बार इसे ज़रूर चेक कर लें कि कितना मीटर आपको दौड़ना है, चलना है। वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर दौड़ना होता है, सात मिनट का टाइम मिलता है, लड़कियों को छः मिनट का टाइम मिलता है। उसके बाद पुशअप्स है, स्टप्स है एंड स्क्वाट्स लगाना पड़ता है। फीमेल कैंडिडेट का भी वही रीज़न आपका होता है, देन आप क्वालिफाई करोगे। पीएफटी सब में होती है यार। ओके, तो जो भी कैंडिडेट एलिजिबल है जाओ जाकर अप्लाई करो। कुछ डाउट होता है कमेंट करके ज़रूर बताना, क्योंकि इसमें जो फॉर्म आपका लगने वाला है ऑफलाइन फॉर्म होता है। टर्म एंड कंडीशन देख ले, फॉर्म स्टार्ट होगी आपकी अभी टाइम है क्योंकि आपकी सत्ताईस जुलाई से स्टार्ट होने वाला है, तो जब भी स्टार्ट होगी तो उसमें इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। बाकी बात लगे रहो, कुछ डाउट है तो कमेंट जरूर करते रहना। टेलीग्राम चैनल सभी कैंडिडेट ज्वाइन कर लेना, वहीं पर आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। कुछ डाउट है तो वो भी कमेंट करके बताइएगा। चलिए गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।